राम मंदिर निर्माण समिति की बैठक के दूसरे दिन शुक्रवार को समिति के अध्यक्ष नृपेंद्र मिश्र ने निर्माण कार्यों की समीक्षा की। उन्होंने बताया कि मंदिर का निर्माण कार्य संतोषजनक प्रगति कर रहा है, लेकिन मजदूरों की संख्या बढ़ने के बावजूद अभी भी आवश्यकता के अनुसार मजदूरों की कमी बनी हुई है। समिति ने प्राथमिकताओं को स्पष्ट करते हुए बताया कि सबसे पहले राम मंदिर का निर्माण पूरा करना प्रमुख लक्ष्य है, जिसे 15 मार्च तक पूरा करने की योजना है। इसके साथ ही सप्त मंदिरों का निर्माण भी तेजी से चल रहा है और इसे समय सीमा के भीतर पूरा करने का प्रयास हो रहा है। मार्च तक मंदिर परिसर के परकोटे का तीन चौथाई काम पूरा करने का लक्ष्य रखा गया है। मिश्र ने जानकारी दी कि लोअर प्लिंथ क्षेत्र में 500 फीट लंबाई का आर्टवर्क पूरा हो चुका है। इस आर्टवर्क में पत्थरों पर रामकथा के प्रमुख प्रसंग उकेरे गए हैं, जो मंदिर की भव्यता और धार्मिक महत्व को और भी बढ़ाते हैं। निर्माण परियोजना के अंतर्गत तीर्थयात्रियों की सुविधाओं का भी विशेष ध्यान रखा जा रहा है। तीर्थयात्री सुविधा केंद्र, फायर स्टेशन और वॉटर प्लांट जैसी परियोजनाओं को जनवरी तक पूरा कर ट्रस्ट को सौंपने की तैयारी है, ताकि आने वाले श्रद्धालुओं को एक बेहतर अनुभव मिल सके। राम मंदिर का शिखर, जो इसकी भव्यता का प्रतीक होगा, 10 फीट तक सोने से मंडित किया जाएगा। यह शिखर न केवल वास्तुकला की उत्कृष्टता को प्रदर्शित करेगा, बल्कि इसके धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व को भी उजागर करेगा। समिति ने निर्माण कार्य को समय पर और उच्च गुणवत्ता के साथ पूरा करने की प्रतिबद्धता व्यक्त की है। परियोजना के हर पहलू पर ध्यान दिया जा रहा है, चाहे वह मंदिर का निर्माण हो, परिसर की सजावट हो या तीर्थयात्रियों के लिए सुविधाएं हों। मजदूरों, कारीगरों और विशेषज्ञों की मेहनत और समर्पण से मंदिर तेजी से आकार ले रहा है। मिश्र ने यह भी स्पष्ट किया कि निर्माण की गुणवत्ता से कोई समझौता नहीं किया जा रहा है। मंदिर परिसर को इस तरह डिजाइन किया गया है कि यह लंबे समय तक अपनी भव्यता और धार्मिक महत्व बनाए रख सके। राम मंदिर न केवल धार्मिक और सांस्कृतिक दृष्टि से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह भारत की परंपराओं और राष्ट्रीय गौरव का भी प्रतीक है। समिति इसे विश्वस्तरीय धार्मिक और सांस्कृतिक केंद्र के रूप में स्थापित करने के लिए पूरी तरह समर्पित है।